gojo सातोरू वापस आने वाला है। हाँ भाई, मैं ये एक्स्ट्रा कॉपियम लेकर बोल रहा हूँ क्योंकि इस टाइम जो jjk का हाल चल रहा है, मुझे नहीं लगता कि gojo से अलावा जुजुत्सु काइजन के वर्ल्ड को कोई बचा सकता है। एंड मेरे पास कुछ थ्योरीज हैं जो कि बताती हैं कि satoru gojo ऐसे वापस आ सकता है। तो ये वीडियो gojo फैंस के लिए बहुत ही ज्यादा एक्साइटिंग होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो भाई कोपियम का नशा करने के बाद हम सबसे पहले बात करते हैं यूटा की सिचुएशन के बारे में। तो चैप्टर दो सौ बासठ के लास्ट वाले पैनल में हम देखते हैं कि रीका रो रही है एंड उसके हाथ में यूटा की डेड बॉडी पड़ी है। एंड ये पैनल देखने के बाद फैंस ने अज्यूम करा कि यूटा भी मरने वाला है या फिर वो ऑलरेडी ही मर गया है इस चैप्टर में। पर भाई कुछ चीजें हैं यहाँ पर नोटिस करने की जो कि काइंडा कंफर्म करती है कि यहाँ पर ये यूटा के मरने का हिंट नहीं, gojo के रिटर्न का हिंट था। सबसे पहले अगर तुम देखो भाई, इस पैनल में यूटा के सर पर कोई स्टिचेस नहीं है एंड ये बात भाई सोचने वाली है क्योंकि भाई शोको ने यूटा का दिमाग रिमूव करके ही तो gojo की बॉडी में डाला था, तो यहाँ पर भाई उसके सर के स्टिचेस क्यों नहीं दिख रहे। एंड यहीं पर भाई gojo वाली थ्योरी आती है हमारे सामने। यहाँ पर भाई gojo ने अपनी सोल को यूटा की बॉडी के साथ स्वैप कर लिया। इसका मतलब जो यूटा है वो gojo की बॉडी में चला गया एंड जो gojo है वो यूटा की बॉडी में आ गया, जो कि बात भाई सोचने वाली भी है क्योंकि भाई यूटा एंड gojo ने पहले भी एक बार सोल स्वैप करा था जिससे भाई यूटा अच्छी तरह समझ पाया था gojo की बॉडी को। तो यहाँ पर यही सेम gojo क्यों नहीं कर सकता। तो यहाँ पर gojo के रिटर्न होने के चांसेस बीस परसेंट है मैं कहूंगा, ना कि हंड्रेड परसेंट। बाकी एक और चीज भी हो सकती है इस पैनल में जो हमें भाई यूटा दिखा है एंड रीका रो रही है। रीका को पता है कि यूटा पांच मिनट बाद मर जाएगा। रीका अपने आप को सेक्रीफाइस करके gojo को वापस ले आई, मतलब उसकी सोल को वापस ले आई अपने आप को सेक्रीफाइस करके। पांच मिनट बाद gojo अपनी बॉडी में जिंदा हो जाएगा एंड पांच मिनट बाद यूटा अपनी बॉडी में फिर से वापस आ जाएगा। ऐसा भी हो सकता है क्योंकि भाई सीन देखकर तुम बता सकते हो कि यूटा यहाँ पर कुछ नहीं कर रहा। अगर ऐसे ही सीन चलता रहा तो भाई सुकुना पांच मिनट बाद यूटा को पेल देगा एंड यूटा खुद ब खुद ही मर जाएगा पांच मिनट बाद। एंड भाई सुकुना के पास jjk का सबसे बड़ा वेपन है मर्जर, तेंजिन का मर्जर। एंड अगर उसने वो ओपन कर दिया तो वो gojo से तो क्या सुकुना से भी भाई ताकतवर चीज है। फिर उसको कौन रोकेगा? यूटा भी मर जाएगा gojo की बॉडी में। फिर भाई बचा कौन? यूजी, तोदो, माकी एंड दूसरे जो साइड कैरेक्टर्स हैं एंड जो अभी तक सुकुना को हरा नहीं पाए, उसको खरोच नहीं कर पाए, तो वे सुकुना से पावरफुल चीज को कैसे ही हराएंगे। तो यहाँ पर भाई gojo ही आ सकता है वापस जो कि इस चीज को संभाल सकता है। एंड भाई मैं तो होप करता हूं कि gojo ही वापस आ जाए, पर मैं कहूंगा इसके चांसेस बिल्कुल zero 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 point one percent है। पर यहाँ पर भाई तुम अपना ओपिनियन कमेंट में बता सकते हो कि तुम्हें क्या लगता है इसके बारे में। एंड सब्सक्राइब तो जरूर ही कर देना आगे की वीडियोस के लिए एंड बेल आइकन भी दबा देना। वेल, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।